Alia Bhatt और ranbir kapoor हर कोशिश करते हैं कि पब्लिक के बीच वो एक पावर कपल और लविंग कपल के रूप में जाने जाए, लेकिन समय-समय पर इन दोनों को लेकर ऐसी खबरें आती रही है जिसके बाद लोगों को इनकी शादी और इनके रिश्ते पर शक हुआ है और लोगों ने कहा है कि आलिया की चॉइस Ranbir को पति के रूप में चुनना बहुत गलत चॉइस थी। kangna ranaut तो ऑलरेडी ये दावा कर चुकी है कि आलिया और Ranbir की शादी फेक है और कुछ पब्लिसिटी के लिए किया गया है, बट अब लोग भी कह रहे हैं कि आलिया ने Ranbir से शादी करके गलती कर दी, वो एक टॉक्सिक हस्बैंड है, वो एक बुरा पति है। Ranbir को लेकर लोग क्यों ऐसा कह रहे हैं, इसके पीछे आलिया की एक वायरल वीडियो है। एक्चुअली इन दिनों alia bhatt की एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है। ये वीडियो alia bhatt ने वोग मैगजीन के लिए शूट की थी और इसी वीडियो के अंदर alia bhatt ये कहती नजर आती है कि जब भी वो कहीं बाहर जाती हैं और Lipstick लगाती हैं तो उनके पति को पसंद नहीं उनका Lipstick लगाना। पति बार-बार उन्हें ये कहते हैं वाइप ऑफ, वाइप ऑफ, यानी कि Lipstick को हटाओ।
When he wasn't my husband, when he was my boyfriend as well, when I used to, we used to go out at night, he's like, wipe that off, wipe that <laughs> off, because he loves the natural color of my lips.
Ranbir चाहते हैं कि आलिया बिना Lipstick के जाए। Ranbir को आलिया के नेचुरल लिप्स ही पसंद है। एक यूजर ने कहा कि जितनी बार आलिया Ranbir को लेकर इस तरह की चीजें बताती है, मुझे बार-बार ये लगता है कि आलिया गलत आदमी के साथ है। आलिया को Ranbir को छोड़कर भाग जाना चाहिए। जो पति अपनी पत्नी को Lipstick लगाने पर भी रोके टोके, ये कहीं ना कहीं एक टॉक्सिक पति का साइन है। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि आलिया ने बहुत गलत आदमी को चूज कर लिया है। कभी कहता है कि एक सर्टेन लेवल के ऊपर मुझे तुम्हारी आवाज़ पसंद नहीं तो चिल्लाओ मत और Lipstick भी मत लगाओ। कई लोगों ने ranbir kapoor को मिसोजिनिस्ट हस्बैंड बताया है और कहा है कि आलिया से गलती हो गई है। वहीं कई लोगों का ये कहना है कि दीपिका बनो, कटरीना बनो, जो जाकर अपने विकी कौशल और रणवीर सिंह को ढूंढो, आलिया की तरह ranbir kapoor के साथ मत फंसो। वहीं कई लोगों का कहना है कि आलिया पहले क्यूट हुआ करती थी, लेकिन अब आलिया वैसी आलिया रही ही नहीं है, बस पति Ranbir यही सब बातें करती रहती है, खुद की कुछ इंडिविजुअल पहचान नहीं हो वैसी बातें करती है। वहीं एक और हस्बैंड ने कहा कि ranbir kapoor की ऐसी बातें सुनने में आ रही है, ऐसा लगता है जैसे वो एक कंट्रोलिंग हस्बैंड है। तो ranbir kapoor को मिसोजिनिस्टिक कहा गया है, कंट्रोलिंग हस्बैंड और टॉक्सिक हस्बैंड कहा गया है आलिया की इस वीडियो को देखकर।